तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Cafe के एक और नए वीडियो में। एंड दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर के आ चुका हूँ UP POLICE CONSTABLE की तरफ से एक और नई वैकेंसी का अपडेट, जिसका फॉर्म जो है वो स्टार्ट हो चुका है। तो कौन-कौन से कैंडिडेट्स इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, एज लिमिट क्या होगा, टोटल पोस्ट कितने हैं, सैलरी कितना मिलेगा, तमाम उन सभी चीज़ों के ऊपर हम लोग बात करेंगे। एंड जो ऑफिशियल नोटिस आया है वो भी हम आपको दिखाएंगे ताकि आपको पूरा तरीके से भरोसा हो जाए कि ये जो इन्फॉर्मेशन है वो एकदम करेक्ट है। ठीक है, तो आपको स्क्रीन के ऊपर शायद दिख रहा होगा, ये जो है UP POLICE CONSTABLE का जो नया नोटिफिकेशन है उसका यहाँ पर पीडीएफ है। ठीक है, तो ये बता दें कि इसमें जो है आपको स्पोर्ट्स कोटा के अंतर्गत आपको वैकेंसी मतलब फिल होने वाली है, जिसमें कि टोटल पोस्ट जो है आपका 534 होने वाला। आप देख सकते हो यहाँ पर टोटल 534 पद है, जिसके लिए 335 पुरुष के लिए है और 199 जो है वो महिलाओं के लिए है। ठीक है, तो इसके बारे में डिटेल में हम लोग जानकारी लेने वाले हैं। तो चलिए हम लोग एक पोस्ट के माध्यम से सारा इन्फॉर्मेशन आपको हम देते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों यहाँ पर बात करें कि इसका जो लोकेशन होगा वो कहाँ पर होगा, तो उत्तर प्रदेश का है। तो उत्तर प्रदेश में ही आपको इसमें जॉब मिलने वाला है। एंड इसमें जो कांस्टेबल का पोस्ट है, जिसमें कि स्पोर्ट्स कोटा के अंतर्गत जो आपका फिल होने वाला है, तो क्या एलिजिबिलिटी आपके पास होना चाहिए आगे हम लोग डिस्कस करेंगे, तो बस बने रहिए वीडियो में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं कि एप्लीकेशन आपको किस तरीके से फिल करना है। तो ऑनलाइन आपको फिल करना है, कहाँ से करना है तो हम आगे अभी आपको बताएंगे। नेक्स्ट यहाँ पर बात कर लेते हैं कि डेट मतलब डिटेल ऑफ वैकेंसी। तो मैंने बताया कि मेल के लिए 335 है और फीमेल के लिए आपका 199 है। ठीक है, टोटल 534 पोस्ट हैं। अब देखिए यहाँ पर जो है आपको अगर पा-, इसमें जॉब लेना है तो आपको इनमें से किसी एक में पार्टिसिपेट आपको होना चाहिए एंड साथ साथ उसके जो सर्टिफिकेट होता है वो आपके पास होना चाहिए। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर लिखा हुआ है it is necessary to participate in these sports for recruitment, यानी कि जो भी नेशनल स्पोर्ट्स में जो है आप अगर हिस्सा लिए हैं तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड कौन-कौन सा वो स्पोर्ट्स है वो भी आप देख सकते हैं, जैसे कि हॉकी है, फुटबॉल है, वॉलीबॉल हो गया, कबड्डी हो गया, basketball, boxing, wrestling, athletes, water sports, handball, table tennis, badminton, archery, gymnastic, weight lifting. ठीक है, जितने भी यहाँ पर स्पोर्ट्स हैं आप देख लीजिएगा। एंड अगर आप इसमें से किसी में भी पार्टिसिपेट लिए हैं, ठीक है, नेशनल लेवल पे या फिर कोई भी चैंपियनशिप में है, तो अगर आपको उसका सर्टिफिकेट मिला है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बगल में आप देख सकते हैं कि किस स्पोर्ट्स के अंतर्गत जो है कितना पोस्ट है। ठीक है, इधर ऊपर जो है मेल वाले के लिए है एंड नीचे अगर आप आइएगा तो नीचे जो है फीमेल का भी डिटेल दिया गया है। फॉर वुमेन के लिए हॉकी का 12 पोस्ट है, वॉलीबॉल का 10 पोस्ट है, कबड्डी का 10 पोस्ट है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि इसमें सिर्फ और सिर्फ स्पोर्ट्स कोटा वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी एक स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट है नेशनल लेवल पे तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको जो है क्लास ट्वेल्थ का एग्जाम जो है किसी भी बोर्ड से पास करना चाहिए। एंड ये जो अपने मैंने बताया कि आपको नेशनल चैंपियनशिप का आपको सर्टिफिकेट होना चाहिए, तो आप है दोनों चीज़ तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो।
नेक्स्ट यहाँ पर बात कर लेते हैं कि एज लिमिट क्या होना चाहिए, तो मिनिमम आपका अठारह साल होना चाहिए एंड मैक्सिमम आपका ट्वेंटी टू ईयर होना चाहिए। सैलरी पैकेज दोस्तों अभी बताया नहीं गया है, जो कि कांस्टेबल का होता है यूपी पुलिस की तरफ से, वो आपको सैलरी मिलेगा लगभग कि अठारह हज़ार से प्लस, ठीक है, वो आपको मिलेगा। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात कर ले तो सबसे पहले आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद फिजिकल टेस्ट होगा, मेडिकल टेस्ट होगा, फाइनल मेरिट आपका बनेगा एंड उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। एप्लीकेशन फ़ी में सभी के लिए आपको चार सौ रुपये देना होगा, चाहे आप general, O B C, S C, S T या फिर गर्ल्स हैं, सभी के लिए एक प्राइस रखा गया है, चार सौ रुपये आपको ऑनलाइन फॉर्म को फिल करते वक्त देना होगा। अब ये पेमेंट आप ऑनलाइन मोड से कभी भी कर सकते हैं एंड ऑफलाइन मोड से भी आप इसे कर सकते हैं, जो कि ई चलान एक माध्यम होता है, तो उसके द्वारा आप कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स मैं बता दूँ तो इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो कल से ही स्टार्ट हो चुका है, एक अक्टूबर से ही, जो कि इकतीस अक्टूबर तक चलने वाला है। तो अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर लीजिए। इसका जो Official website है मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे आपको फॉर्म को फिल करना है। तो ऑफिशियल जो फॉर्म का लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, ठीक है। जैसे ही आप उस पर क्लिक कीजिएगा तो देखिए मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि कैसा फॉर्म खुलेगा। तो देखिए गूगल फॉर्म का यहाँ पर खुल जाएगा एंड इसमें सारी जानकारी जो आपको फिल करनी होगी, जैसे कि ईमेल आईडी देना होगा, उसके बाद आपका नाम अपलोड आपको फ़ोटो करना होगा, सिग्नेचर अपलोड करना होगा, सारा जानकारी आपको फिल करके आपको जो यहाँ से फॉर्म को फिल करना है। तो इंटरफेस काफ़ी एकदम हल्का है, तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने कोई भी स्पोर्ट्स कोटा आपके पास है, उसका जो सर्टिफिकेट है आपके पास नेशनल लेवल का भी है तो चलेगा, ठीक है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो टोटल जो पाँच सौ चौंतीस पोस्ट है, तो आप अप्लाई करना चाहते हैं तो कर लेना। एंड इसके रिलेटेड कोई भी अगर आपको डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो चलिए मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।